बहुत सारे लोग आज newcomers हैं कुछ नया सार्टप जूट रहा है कुछ नई working में जाना चाहते हैं और लोगों को समझ नहीं आता है कि कौन से business में investment किया जाए किस business को शुरू किया जाए business करने के लिए क्या क्या चीजे होनी चाहिए और किस business के अंदर कितनी बड़ी power कितनी ब है कि नमस्कार दोस्तों आज हम लोग बात करने वाले हैं इंडिया में business क्यों करना चाहिए it is very very hot topic business ही क्यों क्यों कि बहुत सारे लोग आज newcomers है कुछ नया सार्टप जूट रहे हैं कुछ नई working में जाना चाहते हैं और लोगों को समझ नहीं आता है कि कौन से business में investment किया जाए किस business को शुरू किया जाए business करने के लिए क्या क्या चीजे होनी चाहिए और किस business के अं है दोस्तों वाट इस business बिजनेश जबर दस तिंग इन इंडिया बिजनेश एक ऐसी पावर है एक ऐसी वर्किंग है जिससे आप लाखों करोड़ों अर्बों रुपे कमा सकते हैं और इस business के अंदर ही वह सब कुछ है जो किसी और वर्किंग के अंदर नहीं होती है दोस्तो करने के लिए basic सबसे important है mindset आपको करना क्या है नमबर टू experience आपको किस लाइन का किस वर्किंग का experience काफी अच्छा है नमबर त्री आपके पास पैसा है कि नहीं उस business को करने के लिए जो specific पैसा चाहिए उसके लिए कितने टाइम का आपके पास bandwidth है कितने टाइम तक आप से ज्यादा important आपका location आपकी shop आपका office कहां किस working में है आसबस के competitors क्या है ऐसे बहुत सारे scenarios आपको business start करने से पहले 10 बार 20 बार 50 बार सोचना पड़ेगा working बनाना पड़ेगा तब जाके कोई business start होता है यह पहला basic basic है जो किसी भी business के लिए important है आज मैं आपको किसी भी business के सा समझाओंगा जिसमें इतना सब कुछ धिहान रखने की ज़रत नहीं पड़ेगी और आपका business एकदम बूस्ट करेगा एकदम तीजी से बढ़ेगा यह आपको समझाओंगा एक किसी भी business का example लेते हैं उसके बाद मैं दूसरे business के बारे में आपको guide करूंगा कि यह normal business traditional business क्या है और आज का जबरदस smart business क्या है इसके बारे में आपको यहां पर समझाओंगा बताओंगा ताकि आपको समझ में आए कि यह भी business हो सकता है दोस्तों आज कल के जो traditional business होते हैं उसमें सबसे important पहले आपको यह समझना होता है कि कि किस business को start करना है आपको manufacturing में जाना है आपको service formation में जाना है या कोई भी ऐसा टूल बेचना है इसा product बेचना है जिसको आप market कर सके वह product आपको identify करना होता है यह सबसे foremost thing है तो आप रेडिंग में जाए manufacturing में जाए यह सर्विस पार्ट में जाए यह सबसे पहले आपको decide करना होगा यह first foremost thing है number two इसके अंदर costing कितना लग number three very very important आपको इसके अंदर कहां से रामेटर मिलेगा कितने रेट मिलेगा कहां से कौन से मचीने लगेंगी कितना investment इसके अंदर होगा इसकी सारी calculation भी आपको करनी पड़ेगी number four यह सब करने के बाद इसका marketing strategy क्या है इसको बेचेंगे कैसे मार्केट कैसे करेंगे इसको simple यह basic traditional method है जिसके ऊपर मैं बात कर रहा हूं अब मैं आपको यहां smart business की बात करता हूं एक ऐसा business जिसके अंदर आपको कोई पैसा नहीं लगाना ध्यान से सुनीगा सबसे फॉर्मोस तिंग यहां पर 10-20-50 लग एक करोड़ दो करोड़ पांच करोड़ दस करोड़ आपको लगाना पड़ेगा तब कोई शुरूओगा यहां पर सिर्फ कोई पैसा नहीं लगाना कोई पैसा उतलब कोई पैसा नहीं सिर्फ 500-12000 रुपे कोई पैसा नहीं होते इसलिए मैं उसको पैसा नहीं बोलता हूं फ्री में एक तरह से business अपार्शोटी है दूसरा बड़ा reason द करता हूं जब आप किसी business में start करते है ड्रेडिंग manufacturing या कोई भी तो उसके लिए मशीने चाहिए लोग चाहिए स्टाफ चाहिए उसके लिए भी कोई वर्किंग नहीं कोई भी पैसा आपको नहीं लगाना यह भी फ्री नंबर फोर सबसे जाए इसकी marketing कैसे करना है उसके लि लिए और यह पैसा बहुत बड़ा बनाके देगा यहां पर हमेशा जब तक काम करेंगे तब तक पैसा आएगा जो नॉर्मल ट्रेडिश्टनल बिजिस होते हैं वहाँ पर जब तक आप फिजिकली मेंटली और इकनॉमिकली उसके अंदर पार्टिसिक्वेट करेंगे तब तक ही पैसा आएगा और जब दूसरा स्मार्ट बिजिस दे रहा हूं यहां पर आप फिजिकली आप नहीं फोकस करेंगे नौट एक्टिव रहेंगे तक भी एक्टिव इंकम के साथ साथ पैसे इंकम आएगी तो दोस्तों आपको सुनकर हरानी होगी ऐसा भी कोई बड़ा इंशॉरेज बिजनेस्사 दोस्तों इसको इन पर इंस्वारे कोई नहीं किया तो आपके लिए शांधार आपको सोच रहें है कोई बड़ी सविसेश के लिए ट ट्रेडिंग बिजनेस करना चाहते हैं एक बार इस बिजनेस के बारे में समझ लीजिए को सारे बिजनेस फेल लगेंगे इसके आगे इसकी भी मैं कमिटमेंट इसकी भी गैरेंटी देता हूं क्योंकि यह इतना बड़ा शांदार बड़ा बिजनेस है दोस्तों यहां पर कैपिटल के नाम पर कुछ नहीं लगाना सिर्फ नौलेज है लोगों को इंशुरेंस समझाना है लो लोगों के पास हेल्थ इंशुरेंस ना हो तो प्राइबेट हॉस्पटल बें वह इलाज नहीं करा सकते हैं उनका बहुत बड़ा खर्चा एगा कि दूसरी बड़ी नीड है नमबर त्री तीसरी बड़ी नीड यहां पर लोगों को सबके पास गाड़िया है टोविलर है फो इसे विंकम जो आपने आज कम किया उसकी अर्णिंग आपको रेगुलर कई सालों तक आएगी यह सारी पावर इस बड़े बिजनस के अंदर अविलेबल है तो दोस्तों अगर आप स्मार्ट बिजनस में इंशुरेंस बिजनस में अपनी लाइफ को स्टार्ट करना चाते है फुल टाइम बिजनस में फुली डिजिटल मोड में तो अलोवर इंडिया बेसे हम लोग एक कम्प्लीट एजेंट बनाने में बिलीव करते हैं आपको तीनों प्लेटफॉर्म देने में बिलीव करते हैं और यह शांदार लर्निंग ट्रेनिंग फुरा होल लाइफ आपको स आपको सारी इंफॉर्मेशन डिटेश जनरली शेयर करूंगा नमस्कार आपका दोस्त योगेंदर बर्माइब आज कर दो आज